हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित चौहान और स्वागत है आपका द न्यूज़ बीक की इस खास पेशकश में। mayawati पर घटिया सोच। बहन कुमारी mayawati पर घटिया सोच आप पिछले कई दिन से सोशल मीडिया पर देख रहे होंगे कि किस तरह से सेलिब्रिटीज़ ने उनके बारे में बहुत ही अभद्र और बेहुदा टिप्पणी की। लेकिन अब Urban Dictionary नाम की एक ऐप है, मोबाइल एप्लीकेशन है, उसने सारी हदें पार कर दी है। Urban Dictionary जो ऐप है उसने mayawati के बारे में इतनी घटिया बात लिखी है कि उसे आपको बताते हुए भी हमें शर्म महसूस हो रही है। इस ट्वीट को देखिए, ये करीब सात घंटे पहले Urban Dictionary नाम की मोबाइल ऐप ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से किया है और उसमें mayawati शब्द का मतलब बताया गया है। इसमें इन्होंने बताया है कि mayawati का मतलब है an unmarried porn star, a women who can do everything for power, Kanshi Ram's secret wife and ex girlfriend of Mulayam Singh. Mayawati is the head of bahujan samaj party BSP. तो ये जो ट्वीट है ये अर्बन क्लैप ने ऑफिशियल अपने हैंडल से किया है और इसमें mayawati शब्द का इसका अर्थ जो बताया वो निहायत घटिया, बेहुदा और इतना हद दर्जे का निचले स्तर का ये बताया गया है कि इसको पढ़ते हुए मुझे भी गुस्सा आ रहा है और आपको भी सुनते हुए गुस्सा आ रहा होगा। ये हद इन्होंने पार कर दिया Urban Dictionary ने। हमने इस ट्वीट की पड़ताल की और देखा कि क्या ये ट्वीट फर्जी तो नहीं है। हमने पाया कि ये ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से, जो Urban Dictionary का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, वहाँ से शेयर किया। उसके बाद हमने उनकी वेबसाइट पर इसकी पड़ताल की। Urban Dictionary की वेबसाइट जब आप खोलते हैं, इस ऐप का वेब वर्जन आप जब खोलते हैं तो इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखाई देता है। और यहाँ पर जब मैंने mayawati शब्द को टाइप किया, देखिए मैं आपके सामने ये टाइप कर रहा हूँ, तो ये नीचे मुझे mayawati शब्द का मतलब बता रहा है। और ये अभी आ, mayawati शब्द का जो मतलब है वो बेहुदगी से भरा हुआ इन्होंने बताया है। हर दर्जे की घटिया आ, एक ऐसी भाषा का इस्तेमाल किया गया है जो कि किसी भी महिला के लिए आ, बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं की जा सकती। देखिए mayawati शब्द का इन्होंने मतलब बताया है कि एक ऐसी महिला जो जिसकी शादी नहीं हुई नहीं हुई है और वो पॉर्न स्टार है और ये महिला जो है सत्ता पाने के लिए कुछ भी कर सकती है और कांशीराम की ये सीक्रेट वाइफ हैं और मुलायम सिंह यादव की जो हैं ये एक्स गर्लफ्रेंड रही हैं। ये mayawati शब्द का मतलब इन्होंने बताया और साथ ही लिखा है कि mayawati जो हैं अभी bahujan samaj party की अध्यक्ष हैं। ये Urban Dictionary की वेबसाइट पर आप साफ-साफ देख चुक सकते हैं कि अभी भी इन्होंने इस को नहीं हटाया है। ये यहाँ पर पोस्ट शायद किया गया है नाजिया खान ने, ये जो नीचे लिखा है कि नाजिया खान मई चार दो हज़ार बीस, यानी चार मई 2020 को ये शब्द जो है इसकी डेफिनेशन यहाँ पर लिखी गई है, इसको टॉप डेफिनेशन में इन्होंने डाला है। तो कुल मिलाकर ये mayawati शब्द के बारे में बेहूदगी से भरी हुई बात Urban Dictionary पर अभी भी लिखी हुई है, यानी ये करीब पिछले साल एक साल से ये यहाँ पर डेफिनेशन है, अभी इन पर लोगों की नज़र पड़ी है तो इस पर विवाद हो रहा है और लोग जो हैं इसकी कड़ी आलोचना कर रहे हैं। यानी देखिए पिछले एक साल से ये वहाँ पर मौजूद है, इस तरह की भाषा एक ऐसी महिला जो कि देश के सबसे बड़े सूबे की चार चार बार मुख्यमंत्री रही हैं, देश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी की वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनके बारे में इस तरह की बेहूदगी इस डेफिनेशन में Urban Dictionary ने लिखी है और ये नाजिया खान नाम से इन्होंने यहाँ पर पोस्ट किया है। तो ये आ, दिखाता है कि किस तरह से जो लोग हैं उनकी जो सोच है वो कितनी घटिया है। अब यहाँ पर असली में कौन है नाजिया खान के पीछे, वो भी एक इन्वेस्टिगेशन का मैटर है कि कौन वहाँ पर बैठा हुआ है Urban Dictionary के दफ्तर में, किन लोगों ने ये बात लिखी है, क्योंकि ये टाइप किया गया है बाकायदा मटेरियल, ये डेफिनेशन यहाँ पर पोस्ट की गई है, तो ये बाई चांस या टेक्निकल एरर नहीं है, ये सोच समझकर जानबूझकर mayawati के बारे में इस तरह की बेहूदगी घटिया बातें यहाँ पर लिखी गई हैं। Urban Dictionary ने अभी भी इसको नहीं हटाया है और सात घंटे पहले जो उन्होंने ट्वीट किया है उसका ट्वीट का स्क्रीनशॉट आप देखिए, ये अभी भी उन्होंने लिखा है और तमाम लोग वहाँ पर इसका विरोध भी कर रहे हैं। सस्पेंड Urban Dictionary नाम से हैशटैग लोग चला रहे हैं और देखिए तमाम जो लोग हैं वो इस बारे में लिख रहे हैं। विनोद टटीवाल जो हैं उन्होंने भी लिखा है कि इसको सस्पेंड किया जाए और भीम सेना सहारनपुर इन्होंने भी इस पर आपत्ति जताई है कि किस तरह से घटिया भाषा का इस्तेमाल किया गया है और तमाम लोग जो हैं वो नीचे आप देखेंगे तो इस हैशटैग पर आपत्ति जता रहे हैं अपनी इस हैशटैग के ज़रिए कि mayawati के बारे में इतनी घटिया बातें लिखी गई हैं तो ये जो है बर्दाश्त के लायक नहीं है और कई लोग जो हैं Urban Dictionary पर कानूनी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। और ये देखिए अभी भी सात घंटे हो गए हैं और लोग लगातार इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद देखिए कि इन लोगों की इतनी जो दिमाग है वो इतना घटिया लेवल का हो गया है कि अभी भी इन्होंने इस चीज़ को नहीं हटाया है। और ये जो ट्वीट है, ये जो डेफिनेशन है, अभी भी आप देखेंगे तो Urban Dictionary की वेबसाइट पर उनके ट्विटर हैंडल पर ये देखी जा सकती है। तो ये दिखाता है कि किस तरह से घटिया लोग जो हैं वो अलग अलग संस्थानों में बैठे हुए हैं और उनकी जो रग रग में जातिवाद दौड़ता है, जब बहुजन नेताओं का, बहुजन नायक और नायिकाओं का, जब बहुजन समाज के जुड़े हुए किसी मसले का जिक्र होता है तो उनकी जातिवादी मानसिकता इसी तरह से प्रदर्शित होती है और इसी तरह के घटिया शब्द, घटिया तरह की पॉलिटिक्स, घटिया तरह की कॉमेडी और घटिया तरीके के राइटर्स जो हैं वो हमारे लोगों के बारे में लिखे जाते हैं। आपने देखा होगा कि पिछले दिनों कितने बड़े-बड़े जो सेलिब्रिटीज़ हैं उनके पुराने ट्वीट्स 2012 के, 2010 के, 2008 के ऐसे ट्वीट्स जो हैं वो वायरल हुए जिसमें उन्होंने बहन कुमारी mayawati के खिलाफ कितनी अनाप शनाप बातें लिखी हैं, कितनी घटिया हद दर्जे की बातें लिखी हुई हैं। आपने देखा होगा कि जो बॉलीवुड हीरो हैं रणदीप हुड्डा, उन्होंने mayawati के बारे में कितनी घटिया बात जो है एक न्यूज़ चैनल के मंच पर कही, लेकिन उसके बाद उन्होंने माफ़ी भी नहीं मांगी। और तमाम जो लोग हैं, जो घटिया सोच के लोग हैं, मानसिकता के लोग हैं, वो लगातार बहन कुमारी mayawati के बारे में, बहुजन नायक नायिकाओं के बारे में इतनी बेहुदी टिप्पणियां कर रहे हैं। और ये एक तरीके का चलन है। अब आप देखेंगे कि सोशल मीडिया पर जैसे बहुजन समाज के लोगों की वहाँ पर संख्या थोड़ी बढ़ गई है तो अब उनको पकड़ पकड़ के एहसास करा रहे हैं, उनको बताया जा रहा है कि आप गलत हैं। और Urban Dictionary के मामले में भी ज़रूर से मुझे यकीन है कि बहुजन समाज इनको भी इनके औकात दिखाएगा और इनको बताएगा कि किस तरह से वो घटिया बात उनकी एक न, नेता के बारे में लिख रहे हैं। Mayawati तो फिर भी देश की एक बड़ी नेता हैं, बहुजन समाज की एक राष्ट्रीय नेता हैं, उनके बारे में तो ये बातें बिल्कुल बर्दाश्त हो ही नहीं सकती, लेकिन कोई आम महिला हो उसके बारे में भी ये बातें जो हैं, ये घटिया डायलॉग डेफिनेशन, ये जो डेफिनेशन लिखी गई है, इसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। ये कुल मिलाकर एक घटिया बीमार मानसिकता को दर्शाता है। आपका इस मसले पर क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और साथ ही अगर आप ट्विटर पर हैं तो ट्विटर पर आकर इस हैशटैग को सस्पेंड Urban Dictionary इसको सपोर्ट करें ताकि Urban Dictionary को पता चल सके कि वो किस तरह की घटिया हरकतें बहुजन समाज के बारे में कर रहा है। मैं हूं सुमित चौहान और इस वीडियो को बनाने में मेरी मदद कर रही हैं मेरी सहयोगी हजरा परवीन। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करें। अगले वीडियो में मिलते हैं साथियों।